पंजाब के मुख्यमंद्री भगवंदमान ने लदाक में शहीद हुए सैनकों के परिजनों से मिलकर उनके साथ दुख सांजा किया इस दोरान सीयमान ने परिवार को एक करोड रुपई की सहायता राशी भी सौपी बता दे की 19 अगस्त को लदाक में दर्दनाक सडखाथ सा हुआ था जिसमें फरीत कोट के बसी पठान के तरणदीप सिंख शहीद हो गए इस मौके पर मुख्यमंद्री मान ने कहा कि ये देश शहीद की कुर्बानी को हमेशा याद रखेगा मान ने कहा हमारे देश के वीर सैनिक सीमा पर भारत देश की रक्षा करते हैं तबी हम खुली हवा में सांस लेते हैं धन्ने हैं ऐसे माबाब जिनके वीर जवान अपनी पूरी जवानी देश के नाम कर जाते हैं इस मोके पर सीम भगवंत मान ने परिवार को साहता राशी का चेक सोगते हुए कहा कि पुरा देश शहीद सैनिको के प्रती रिणी हैं जिनों ने देश और उनकी जनता की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी इस मोके पर सीम मान ने सैनिक के परिवार के एक सदस्य को उपईक्त नोकरी देने का भी ऐलान किया इसके साथ ही उनके नाम पर एक स्टेडियम बनमाने का भी बादा किया मान ने कहा कि परिवार को हर संबव साहता दी जाएगी ऐसे में सचकों परिवार भी पंजाब के इस शहीद जवान को सेलूट करता है और उन्हें श्रधांजली अर्पित करता है हम अपने दर्शकों से भी अपील करना चाहेंगे कि अपने कमेंट के रूप में अमर जवान को शत्षत नमन करें क्वक्व याटना परिवान कोस्की याटन अजसर के भी अर्पित रहे है झाल झाल